इंशाल्लाह जाएगी आपके कानों तक आवाज़। घर तो आतंकियों के टूटे हैं, मुसलमानों के कोई कोई घर नहीं टूटा। आतंकी कोई सा भी धर्म का हो, घर उसके टूटे हैं, माफियाओं के घर टूटे हैं। आतंकी का कोई धर्म नहीं होता, ईमान नहीं होता, उनके घर टूटे हैं। मैं भी मुसलमान हूँ, मेरे भाई बहुत हैं, किसी का घर नहीं टूटा आज तक। ओवैसी जी तो एक समुदाय की राजनीति करते, कभी बड़े नेता बन ही नहीं सकते।
और माननीय योगी जी का जो फैसला है वो सबके लिए है और एक समान है, सबका साथ लेकर चल रहे हैं, सबका विश्वास जीत रहे हैं और कोई भी कुछ भी बोलता रहे हमें फ़र्क नहीं पड़ता।
हम जमावड़ा करके हर दफे रोड पे या पार्क में नहीं पढ़ सकते नमाज, और पढ़ेंगे भी तो हमारी कबूल ही नहीं है।
ओवैसी के विषय में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि वो विरोधी मानसिकता के व्यक्ति हैं और सदैव से ही मोदी और योगी का विरोध करते आ रहे हैं।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Headlines India पर। मेरा नाम है विनोद शर्मा। देश के साथ साथ उत्तर प्रदेश में भी कांवड़ यात्रा बड़े ही सौहार्दपूर्ण तरीके से, शांतिपूर्ण तरीके से, और उत्तर प्रदेश में तो योगी की सरकार है तो उत्तर प्रदेश में कांवड़ियों के ऊपर हेलीकॉप्टर से फूलों की बरसात की गई। लेकिन इसी को लेकर ओवैसी जी की राजनीतिक रोटियां सिकना शुरू हो चुकी है। ओवैसी का ये कहना है कि एक तरफ तो मुसलमानों को यूपी में योगी सरकार परेशान कर रही है, अगर मुसलमान सड़क पर नमाज पढ़ता है तो बवाल हो जाता है, और वहीं यूपी में योगी सरकार कांवड़ियों के लिए पूरा रास्ता खाली करवा देती है। एक तरफ तो मुसलमानों के लिए ये ओवैसी जी का आरोप है योगी जी के लिए कि मुसलमानों के लिए कहीं ना कहीं उनके घर तोड़े जा रहे हैं, और दूसरी तरफ कांवड़ियों पे फूलों की बरसात की जा रही है। मेरे संग तमाम जो लोग हैं वो लोग मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बातचीत करूंगा। सबसे पहला सवाल तो मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति से ही करूंगा, जो इस हिंदू समुदाय के लोग यहाँ खड़े हैं उनके बीच में ये खड़े हुए हैं। क्या नाम होगा आपका?
मेरा नाम इरशाद अहमद है।
इरशाद अहमद, क्या कहेंगे, कैसी रही कांवड़ यात्रा? उत्तर प्रदेश में आप रहने वाले हैं, उत्तर प्रदेश में कैसी निकली कांवड़ यात्रा?
बहुत बढ़िया निकली और ऐसी निकलनी चाहिए हर साल। और फूलों की बारिश तो हर साल होनी चाहिए। जो दो दो तीन साल जो लॉकडाउन में रहे ना, तो वो मौसम थोड़ा ऐसा था पूरी आवाम के लिए, पूरे हिंदुस्तान के लिए।
जी।
आपके जो है लॉकडाउन से हम बरी रहें, बाहर रहें, आज़ाद रहें, तो फूलों की बारिश तो होनी है।
तो ओवैसी जी तो कह रहे हैं कि मुसलमानों को तो परेशान कर रहे हैं योगी जी, हिंदुओं के कांवड़ यात्रा पर फूलों की बारिश करवा रहे हैं, मुसलमानों का घर तोड़ रहे हैं योगी जी, हिंदुओं के कांवड़ यात्रा पर हेलीकॉप्टर से भी फूल बरस रहे हैं।
भाई ओवैसी जी सुन लें आप, मेरे आपके चैनल के माध्यम से सुन लें ओवैसी जी, अगर आप तक आवाज़ पहुँचे तो मेरी, और जाएगी इंशाल्लाह जाएगी आपके कानों तक आवाज़। घर तो आतंकियों के टूटे हैं, मुसलमानों के कोई कोई घर नहीं टूटा। आतंकी कोई सा भी धर्म का हो, घर उसके टूटे हैं, माफियाओं के घर टूटे हैं। आतंकी का कोई धर्म नहीं होता, ईमान नहीं होता, उनके घर टूटे हैं। मैं भी मुसलमान हूँ, मेरे भाई बहुत हैं, किसी का घर नहीं टूटा आज तक। ओवैसी जी तो एक समुदाय की राजनीति करते, कभी बड़े नेता बन ही नहीं सकते।
वो तो कह रहे हैं कि मुसलमान अगर सड़क पर नमाज पढ़ ले तो बवाल हो जाता है, हिंदुओं के लिए पूरा कावड़िया कावड़ यात्रा के लिए रास्ता खाली करा दिया।
भाई क्यों पढ़ेंगे हम रोड पे नमाज? हमारे तो कहीं मसले में है ही नहीं, हदीस में नहीं है रोड पे नमाज पढ़ेंगे। कहीं सफ़र में जाते हैं, अर्जेंट है, ज़रूरी एक आध दफ़े तो पढ़ सकते हैं, वो सही है। हम जमावड़ा करके हर दफ़े रोड पे या पार्क में नहीं पढ़ सकते नमाज, और पढ़ेंगे भी तो हमारी कबूल ही नहीं है।
क्या कहेंगे, योगी सरकार पाँच साल से है, ओवैसी जी कह रहे हैं कि मुसलमानों को तो बहुत ज़्यादा परेशान किया हुआ है। क्या उत्तर प्रदेश में योगी के रहते मुसलमान परेशान हैं? क्योंकि मैंने वो कवरेज भी करी जब यहाँ पर ईद मनाई गई, बकरा ईद मनाई गई, तो नगर पालिका, नगर निगम, तमाम जो सफाई के इंतजाम थे वो मुसलमानों के लिए किए गए। क्या लगता है योगी सरकार पाँच साल कैसी चली और दूसरी बार अब आई है तो क्या दिखाई दे रहा है मुसलमानों को?
देखो, जो पाँच साल चली फिफ्टी परसेंट, अब जो चली सौ परसेंट, ऐसे नंबर पे सरकार चली अट्ठाईस राज्यों में, पूरे हिंदुस्तान में सबसे नंबर वन योगी, भारतीय जनता पार्टी के योगी जी हैं। और योगी और राज्य भी मांग रहे हैं ना योगी जी को, राजस्थान मांग लो, दिल्ली मांग रहा, दिल्ली जितना परेशान है योगी जी को याद करता, हर आदमी याद करता। इसमें धर्म का ना मामला नहीं है, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबका विश्वास लेके चल रहे हैं योगी जी। बताइए आप, किसी चीज़ में फ़र्क देखा आपने? मैं गिनाता हूँ, आज तक ओवैसी को फ़र्क मानता है और ओवैसी को, ओवैसी जो समुदाय है, दोनों भाई ये लड़ाने वाली बात करते हैं, ये परिवार वाली बात करते हैं। एक तो राहुल गांधी का परिवार, एक अखिलेश का, एक ओवैसी का, ये सारे जितने भी है मुसलमानों को हवा देते हैं ताकि ये लड़ें, गर्दन में झगड़ा हो। ये तो दो चार करोड़ मुसलमानों की उतराव पड़ा ओवैसी, ये मानेगा नहीं जब तक जब तक जंग दंगा फसाद नहीं करवाएगा जब तक मानेगा नहीं ओवैसी।
ओवैसी बड़े परेशान बुलडोजर से भी है, कह रहे बुलडोजर से मैं बहुत परेशान हूँ।
भाई बुलडोजर से है ओवैसी तो बुलडोजर से परेशान होगा। अब मैं आतंकी हूँ तो मैं ही परेशान हूँ, मैं आतंकी हूँ ही नहीं भाई, साफ सुथरा हूँ मैं, मुझे तो ईडी का भी डर नहीं है
सोनिया गांधी को तो डर लग रहा।
भाई। सोने भ्रष्टाचार है ना, परिवारवाद है ना, परिवार जिसके अंदर घुसा हुआ है वो उसे तो भ्रष्टाचार है ही, वो तो डर लगेगा। आप देख लो।
चलिए और लोगों से बातचीत करते हैं। आप महिला हैं, कावड़ यात्रा निकली, आपने भी पुष्प वर्षा करी बुलडोजर पर खड़े होके, क्या कहेंगी, कैसा लगा? लेकिन दूसरी तरफ जब एक ओवैसी जो बड़े नेता हैं वो ये कहते हैं कि योगी जी तो सिर्फ हिंदुत्व की राजनीति कर रहे हैं।
देखिए, जैसे कि ओवैसी का बयान आया, आपने सुना ही है अभी हमारे जो मोमडन भाई खड़े हैं हमारे साथ में, उन्होंने कितना अच्छे तरीके से उन्हें जवाब दिया। एक जवाब हम भी देना चाहते हैं कि चाहे वो हिंदुओं का त्यौहार हो, सिखों का त्यौहार हो, हिंदुओं का त्यौहार हो, वो त्यौहार बड़ी खुशी से और बड़ी शांतिपूर्वक मनाया जाता है। और एक सच्चाई और बता देना चाहती हूँ कि यहाँ हिंदू मुस्लिम वाला कोई सीन ही नहीं है, हम भाईचारे के तरीके से रहते हैं। और जो माननीय योगी जी और मोदी जी बैठे हुए हैं, उनका एक ही नारा है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास। और विश्वास वो जीत चुके हैं और इतना अच्छा कार्य हो रहा है कि बस पूछो मत। और एक चीज़ और बता देना चाहती हूँ, जिस तरीके से ईद पर जितने भी हमारे हिंदुत्व के भाई थे वो सभी लोगों ने जाकर ईद भी मनाई और अपना भाईचारा भी दिखाया और जितनी भी साफ़ सफाई जो मस्जिदों की होनी चाहिए थी वो सब लोग मेरी नगर पालिका के कर्मचारी स्वयं हम लोगों ने भी जाकर सर्वे किया। बहुत अच्छी तरीके से कार्य हुआ और जैसे कि अब देख सकते हैं कांवड़ियों के ऊपर भी फूलों की वर्षा करने में मेरे मोमडन भाई भी शामिल थे, गुलाब के फूल देने में भी और उनका स्वागत समारोह में भी।
जी।
तो मैं तो इतना ही कहना चाहती हूँ कि हमारे बीच में हिंदू-मुस्लिम वाला कोई मैटर नहीं है और माननीय योगी जी का जो फैसला है वो सबके लिए है और एक समान है, सबका साथ लेकर चल रहे हैं, सबका विश्वास जीत रहे हैं और कोई भी कुछ भी बोलता रहे हमें फ़र्क नहीं पड़ता।
सबका साथ सबका विश्वास पर योगी सरकार चल रही है, लेकिन ओवैसी जब राजनीतिक रोटियां ऐसे मामलों में सेकना शुरू करते हैं, उसी पर आखिर जनता की क्या राय है? आप क्या कहेंगे? जब उत्तर प्रदेश में कांवड़ यात्रा निकली, पहले की सरकारें थी, ये आरोप लगता था उन सरकारों पर कि पुलिस का तो काम सिर्फ डीजे बंद करवाने के लिए होता था, पुलिस की ड्यूटी लगती थी कि डीजे कहीं चल रहा हो तो जाके बंद करवाओ, लेकिन अब की बार पुलिस की ड्यूटी लगी कि सेवा करें, कांवड़ियों की सेवा करें, उनकी सुरक्षा करें और कांवड़ियों के लिए जो व्यवस्थाएं हैं उनको दुरुस्त किया जाए।
अब की बार मैं सबसे पहले तो अपने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने इतने अच्छे फैसले लिए कि डीआईजी से लेके एसपी, कप्तान, एसएचओ तक के लोग सभी के सभी हिंदुस्तान मतलब उत्तर प्रदेश के जितने भी कांवड़िया या उत्तर प्रदेश से लगे और राज्यों के जितने भी कांवड़िया यहाँ से निकल के थे उनकी सेवा करने में पूरा योगदान दिया। और हमारे जो जितने भी अधिकारी है ये जनता के और जनता इन्हीं की है, तो जितने भी अधिकारी होते हैं वो जनता के लिए होते हैं। अगर उसमें जनता के लिए वो भला सोचेंगे या उनके लिए फूल बरसाने के लिए या कहीं कुछ सफाई का काम है या किसी की पट्टी करना है, किसी का भी कुछ भी होगा, तो सबसे अच्छा योगी आदित्यनाथ जी ने फैसला लिया। हमारे जो सूबे के मुख्यमंत्री है वो इतने अच्छे हैं, तभी तो हमारा आज पूरा डिपार्टमेंट, पूरा सिस्टम।
लेकिन ओवैसी तो गलत बता रहे हैं सूबे के मुख्यमंत्री को।
ओवैसी
ओवैसी जी तो कह रहे हैं कि कहाँ के मुख्यमंत्री हैं, नमाज पढ़ो तो बवाल करवा देते हैं, आ, क्या नाम है, फूलों की माला, कांवड़ यात्रा पर फूलों की बरसात करवा रहे हैं, मुसलमानों के घर तुड़वा रहे हैं।
ओवैसी जी को अपना हैदराबाद बचाना मुश्किल हो रहा है, इसलिए मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि ओवैसी जी वगैरह ऐसे आदमियों को अपने घर बैठ जाना चाहिए। हिंदू-मुस्लिम भाई भाई है। आज हमारी खोड़ा नगर पालिका में इतने विकास है, योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में हमारी रीना भाटी जी ने इतने विकास करे हैं। हिंदू-मुस्लिम भाई भाई है। आपके पास उदाहरण में हमने एक अपने बड़े मौलवी भाई को खड़ा कर रखा है। आज हमारे लिए कोई ऐसा नहीं है, हमारे घर मुसलमान आते हैं, हम मुसलमानों के घर जाते हैं, हमारे में प्रेम भावना है और भाईचारा।
क्या लगता है ओवैसी जी कौन सी राजनीतिक रोटी सेक रहे हैं?
ओवैसी जी अपना घर बचाना मुश्किल हो रहा है, कोई राजनीति नहीं सेक रहे। अब की बार उन्हें वोट भी नहीं मिलेगी मुसलमानों की, मुसलमान खुद उनका खंडित कर चुके हैं।
खंडित कर चुके हैं। चलिए और लोगों से बातचीत करेंगे। इनका कहना है कि मुसलमानों की जो राजनीति ओवैसी कर रहे हैं, मुसलमान इस चीज को जान चुके हैं। आपका क्या नाम है जी?
मेरा नाम योगेश भाटी है।
भाटी जी, क्या कहेंगे ओवैसी जी कौन सी राजनीति पर उतर आए? कह रहे हैं कि कांवड़ यात्रा निकलती है तो फूलों की बारिश होती है, मुसलमान अगर कुछ कर दे तो उस पर डंडे पड़ते हैं।
ऐसा जिन लोगों पर, जिन लोगों को अपने व्यक्तित्व पर विश्वास नहीं होता है और अपनी योग्यता पर विश्वास नहीं होता, वो लोग धर्म की और जाति की राजनीति करते हैं। तो ओवैसी है, उसको बिगर धर्म के उसको वोट नहीं मिलना है। ओवैसी को बिगर अपनी जाति की बात करे, उसको कोई पूछने वाला नहीं है, तो क्या करेंगे? कोई योग्यता तो है नहीं, कोई अच्छा काम तो किया नहीं पूरे देश के लिए, कोई अच्छी बात कभी कही हो आज तक, तो वो धर्म की राजनीति करेंगे, द्वेष की राजनीति करेंगे।
वो तो कह रहे हैं योगी जी धर्म की राजनीति कर रहे हैं, योगी जी हिंदुत्व की राजनीति कर रहे हैं, योगी जी सबका साथ सबका विकास की बात कर रहे हैं, लेकिन मुसलमानों के लड़कों को पकड़वा पकड़वा के डंडे पिटवा रहे हैं।
नहीं, मैं समझता हूँ योगी जी के राज में जितने मुस्लिम समुदाय के लोग सुरक्षित हैं, उससे ज़्यादा इससे पहले सपा सरकार थी, जिस सरकार को लोग मुल्ला मुलायम कहते थे, उस सरकार में जितने दंगे हुए आज तक की सरकार में नहीं हुए। हैदराबाद में ओबीसी के जहाँ कैंडिडेट जीते हुए कैंडिडेट है, जहाँ इनकी चलती है, जहाँ इनका मतलब थोड़ा बहुत माहौल है, वहाँ हिंदुओं के साथ इतना उतना अत्याचार होता है, ये वो रोक नहीं पाते। ये योगी जी का राज है जहाँ केवल केवल और केवल अपराधियों के साथ गलत कार्य हो रहा है, केवल केवल अपराधियों के घर तोड़े जा रहे हैं। इसलिए ये यो, योगी राज में सारे काम अच्छे हो रहे हैं और योगी जी फिर दोबारा आगे भी बढ़कर दोबारा मुख्यमंत्री बनने वाले हैं।
क्या कहेंगे इनकी बात से सहमत है? मुस्लिम सुरक्षित है क्या योगी सरकार में?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही बोला योगेश भाटी भाटी जी ने।
बुलडोजर से डर तो नहीं लग रहा मुसलमानों को?
मुझे नहीं, हमने नहीं, कोई किसी मुसलमान को डर नहीं है, सिर्फ आतंकी को डर है, आतंकी को, अपराधी को डर है।
अच्छा, हाँ,
और आतंकी का कोई ईमान नहीं होता, विश्वास नहीं होता, समझे जी। आतंकी को डर है, हमें तो कोई डर नहीं, हम तो बहुत ठीक ठाक रह रहे हैं उत्तर प्रदेश में भी, पूरे हिंदुस्तान में, जब से मोदी जी आए, समझे। कोई अगर व्यक्ति भूख से मरा हो तो कोरोना काल में बता दो, अस्सी करोड़ आदमी मुफ्त राशन उठा लिया, लोगों ने बेचे। और कांग्रेस की सरकार में दो करोड़ दो करोड़ इंसान तो यहाँ मरे थे हिंदुस्तान में, जब आपातकाल लगाया था।
हम्म, क्या दिख रहा है, मतलब खुश हो योगी से क्या?
याद है आपको? जी बिल्कुल खुश हैं।
अच्छा चलिए, और
तीसरे नंबर के प्रधानमंत्री योगी जी, मेरी बात ध्यान देना, तीसरे नंबर के प्रधानमंत्री योगी जी आने वाले, तीसरे नंबर पे ध्यान देना, मेरी बात आज लिख लेना,
अरे प्रधानमंत्री योगी, यानी मोदी के बाद योगी प्रधानमंत्री।
तीसरे नंबर पे, जी हाँ, तीसरे नंबर पे ध्यान दे लेना।
अच्छा, मुसलमान देंगे वोट?
हम खुल के देते हैं।
अच्छा।
अरे जब भी तो सरकार ऊपर आ रही है।
अच्छा,
हाँ, सबका साथ सबका विकास है इस टाइम, किसी का वो नहीं है।
चलिए, इनका कहना सबका साथ सबका विकास। आप क्या कहेंगे, आपका क्या नाम होगा?
घनश्याम तिवारी नाम है।
तिवारी जी, क्या कहेंगे, आरोप ये बड़ा लग रहा है ओवैसी जी की तरफ से कि हिंदुओं की कावड़ यात्रा पर पुष्प वर्षा, मुसलमान अगर कहीं बाहर खड़ा होकर नमाज पढ़ ले तो उस पर बवाल ही बवाल।
देखो, ओवैसी के विषय में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि वो विरोधी मानसिकता के व्यक्ति हैं और सदैव से ही मोदी और योगी का विरोध करते आ रहे हैं। उन्होंने ऐसा कोई योजना का विरोध ना किया हो तो आप बता दें कि हाँ, किसी भी योजना को जो लागू किया केंद्र सरकार ने, राज्य सरकार ने, उन योजनाओं का विरोध ना किया हो। हर योजना का विरोध वो ओवैसी नामक व्यक्ति करता है। तो वह ओवैसी नामक व्यक्ति को मैं बता देना चाहता हूं कि खाली मुस्लिम का घर नहीं गिरा बुलडोजर से, विकास दुबे का भी घर गिरा है।
जी
लेकिन हम हिंदू पक्ष आवाज़ नहीं उठाते हैं, क्योंकि वो एक अपराधी व्यक्ति था और अपराधियों के मकान तोड़े ही जाएंगे। यह उत्तर प्रदेश है, बाबा योगी आदित्यनाथ की सरकार है। यहाँ पर जो अच्छा काम करेगा, अगर हिंदुत्व को बढ़ावा देने का कोई भी काम कर रहा है तो उसका स्वागत होगा, फूलों की वर्षा भी होगी। राष्ट्र हित का कोई भी काम करेगा उसके ऊपर पुष्प भी बरसाए जाएंगे, उसका स्वागत भी होगा। लेकिन अपराधी व्यक्तियों की स्वागत यहाँ पर, अपराधी व्यक्तियों का स्वागत करने का कोई स्थान नहीं है उत्तर प्रदेश के अंदर।
नहीं, आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं, क्योंकि आप भी ब्राह्मण, आप तिवारी, आप ब्राह्मण हैं। विकास दुबे की जब हत्या हुई, विकास दुबे को भी कहीं ना कहीं ब्राह्मण से जोड़ा गया। क्या कहेंगे आप अपराधी के, मतलब उसकी कोई जाति धर्म उसके साथ कोई नहीं है, मतलब
नहीं, एक ब्राह्मण अगर उसके लिए आंदोलन किया हो, एक भी ब्राह्मण अगर आंदोलन किया हो या खड़ा हो उसके साथ में, या उसने जो कृत्य किया उसके उस कृत्य के साथ में हो ब्राह्मण, तो आप बता दीजिए। क्योंकि कभी ब्राह्मण या फिर उत्तर प्रदेश की जनता कभी भी बुराई के साथ में नहीं रहे। जो बुराई करेगा वो कुचला जाएगा, उसका मकान तोड़ा जाएगा, उसको दंडित किया जाएगा, वो जेल के अंदर जाएगा जाएगा। यहाँ कानून का राज है, ये ओवैसी का राज नहीं है। ओवैसी तो दंगा नहीं हो पाया, जैसे आदिल और कमाल ये दो व्यक्तियों को भेज करके जो मजारें तोड़ी गई, जिससे मुस्लिमों का मानसिकता जो है चरम पर हो, भड़काने का काम किया। और ये तो कहो सरकार की जो मानसिकता है और इसकी जो प्रशासन की सतर्कता है, ये बच गया, इसका बचाव हुआ। हम धन्यवाद देते हैं योगी जी को कि उनकी प्रशासन इतना बढ़िया था कि उसको मात्र दो घंटे के अंदर गिरफ्तार करके और जेल के अंदर डाल दिया।
जेल के अंदर डाल दिया। बिजनौर की घटना की बात हो रही है, आखिरी सवाल आपसे, क्या कहेंगे कैसी रही अब की बार कांवड़ यात्रा?
कांवड़ यात्रा इस बार बहुत अच्छी रही है। अभी कुछ दिन पूर्व ईद का त्यौहार था। हमारी नगर पालिका के चेयरमैन श्रीमती रीना भाटी जी ने ऐसी व्यवस्था ईद के त्यौहार पे करी थी कि सारे वार्डों में कर्मचारी छोड़ के चौंतीसों के चौंतीस वार्डों में मस्जिदों के आसपास सेवा देने में लगे हुए थे और हम भी लगे हुए थे। मैं भी कांवड़ लेने गया हुआ था, बीच में मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी। एक नवाज मेडिकल स्टोर है मुजफ्फरनगर में, जहाँ पे मैंने दवाई ली, मैंने बताया मेरे पेट में दर्द हो रहा है, उन्होंने मेरे से एक भी रुपया नहीं लिया। तो जब मुसलमान खुद फूल बरसा रहे हैं तो ओवैसी जी को क्या दिक्कत है? वो तो यही चाहते हैं दंगा हो, उन्हें कोई मुद्दे मिल नहीं रहे, दंगा हो, उसी में उन्हें कुछ मुद्दे मिले। योगी जी का फैसला और सरकार बहुत अच्छी चल रही है और सभी मुसलमान भाइयों को मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ। और इन लोगों की बातों में ना आए, अपने भाईचारे में जैसे आप रह रहे हैं ऐसे रहें बस।
इन लोगों की बातों में ना आए, यानी कि ओवैसी जो राजनीतिक रोटियां सेकने की कोशिश कर रहे हैं उसका जवाब यहाँ पर मुस्लिम और हिंदू लोगों ने एक साथ दे दिया और ओवैसी जी को ये संदेश भी यहाँ से गया है। अगर ओवैसी जी आप तक ये वीडियो पहुंचे, आप तक हमारी खबर पहुंचे, तो जरा इस वीडियो को जरूर देखिएगा, दो दो बार देखिएगा कि उत्तर प्रदेश में जहां पर योगी जी पुष्प वर्षा कांवड़ियों पर करवाते हैं, वहीं योगी जी की जो प्रशासन है वो सुरक्षा और स्वास्थ्य व्यवस्था और सफाई की व्यवस्था ईद के मौके पर भी करवाती है। यानी कि उत्तर प्रदेश में ओवैसी अगर राजनीतिक रोटी सेकने की कोशिश करेंगे तो उसका जवाब इसी तरीके से उत्तर प्रदेश के हिंदू-मुस्लिम उनको देते रहेंगे। कैमरामैन कुलदीप सिंह के साथ विनोद शर्मा, Headlines India के लिए।